इस्वर्स के चुनावती पूर्ण ग्लोबल और ख्षेत्री वातावरण में एस्यों के प्रभाईवी नेत्रुत्र के लिए मैं प्रसेज़ेंट मीर्जी औरेव को रदय से बधाई देता हूं आज पुरा विश्व महामारी के बाद आर्थिक रिकवरी की चुनावतियों का सामना कर रहा है एस्यों की भूमी का बहुत महत्पून है एस्यों के सदस्य देश वैस्वीक जड़िपी में नगभग 30 प्रतिशत का योगदान देते हैं और विश्व की 40 प्रतिशत जनसंख्या भी एस्यों देशों में निवास करती है भारत एस्यों सदस्यों की बीच अधिक सहयोग और आपसी विश्वास का समर्थन करता है माहमारी और युक्रेन के संकट से ग्लोबल सप्लाई चेंज में कई बाधाय उत्पन्न हुई जिसके कारण पूरा विश्व अपुत्पुर्व उर्जा एवन खाद्य संकट का सामना कर रहा है एस्यों को हमारे ख्षेत्र में विस्वस्त रेजियन्ट और डावर्सिपाइट सप्लाई चेंज विक्सित करने के लिए प्रैत्न करने चाहिए इसके लिए बहतर कनेक्टिविटी के आवश्रक्ता तो होगी ही साथ ही यह भी महत्वपुर्ण होगा कि हम सभी एक दूसरे को ट्रांजिक का पुरा अजिकार दें एक्सलेंसीज हम भारत को एक मैनिफेक्टिर हब बनाने पर प्रगति कर रहे हैं भारत का युवा और प्रतिवेंसाली वर्कफोर्स को में स्वाभाईव की रूसे कंपेटिटिव बनाता है इस वर्ष भारत की अर्थववस्ता में 77.5 प्रक्षिसत भुद्धी की आशा है जो विश्व की बड़ी एकॉनिविज में सबसे अधीक होगी हमारे पीपल सेंट्रिक डव्लप्मेंट मोडिल में टेक्नोलोजी के उचीत उप्योग पर भी बहुत फोकस दिया जा रहा है आज भारत में 70,000 से अधीक स्टार्ट अप्स हैं जिनमें से सो से अधीक उनिकोन है हमारे यह अनुभव कई अन्य एस्सीओ सदस्यों के भी काम आ सकता है इसी उद्देश से हमें एक नए स्पेशल वर्किंग गूप और स्टार्ट अप्स एन इनोवेशन के स्तापना करके SEO के सदस्यों के साथ अपना अनुभव साजा करने के लिए तायार है एक्सलेंसी विश्व आज एक और बड़ी चुनोती का सामना कर रहा है और यह है हमारे नागरीकों की खाद्य सुरुक्षा सुनिश्चित करना इस समस्या का एक संभावित समादान है मिलेट्स की खेती और उपभोग को बढ़ावा देना मिलेट्स एक ऐसा सुपरफूर है जो न सिर्फ S.C.O. देशों में बलकि विश्व के कई भागों में हजारों सालों से उगाया जा रहा है और खाद्य संकर से निपटने के लिए एक पारंपरिक, पोशक और कम लागत वाला विकल्प है वर्ष 2023 को UN International Year of Millets के रुप में मनाये जाएगा हमें S.C.O. के अंतरगत एक मिलेट फूर फेस्टिवल के आयोजन पर विचार करना चाहिए भारत आजविश्व के मेडिकल एंड वेलनेस टूरिजम के लिए सबसे किफायती डेस्टिनेशन में से एक है अप्रेल 2022 में गुजरात में डब्ली एचो ग्लोबल सेंटर फूर ट्रेडिशनल मेडिसिन्स का उद्गाटन किया गया पारंपानिक चिकिसा के लिए यह डब्ली एचो का पहला और एक मात्र ग्लोबल सेंटर होगा हमें एस्टिन देशों के बीच ट्रेडिशनल मेडिसिन्स पर सहीयोग बढ़ाना चाहिए इसके लिए भारत एक नए एस्टियों वर्किंग ग्रूप और ट्रेडिशनल मेडिसिन्स पर पहल लेगा अपनी बात सवाप्त करने से पहले मैं प्रेसिदेंट मिर्जी यह को आज की बैटक के उत्कुरुष्ट संचालम और उनके गर्म जोस्ती से भरे आतित्र के लिए फिर से धन्वाद अदा करत वहती है हूं बहुत बहुत बन्वाद